हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि आप साइट पे जाके आप सिलेबस और study material CCC plus computer examination का आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको सिलेबस और जो भी थ्योरी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, क्या-क्या सिलेबस होगा वो उसमें अवेलेबल है। लेकिन और मुझे जैसे कि क्वेश्चन सैम्पल पेपर चाहिए थे, वो मुझे मिल नहीं रहे थे। मैंने बहुत कोशिश की ढूंढने की, मुझे गूगल सर्च पे नहीं मिले। और जब मैं एग्जामिनेशन सेंटर में बैठी थी तो मैं अपने जो मेरे जो अपने नोट्स मैंने हाथ से लिखे हुए थे, मैं वो रीड कर रही थी। तो एक सज्जन थे, उन्होंने देखा कि मैं अपने रिटन नोट से रीड कर रही हूँ, तो उन्होंने मुझे बोला कि मैडम आपके पास दूसरा पीडीएफ नहीं है जिसमें ऑलरेडी क्वेश्चन अवेलेबल है। तो मुझे नहीं पता था कि ये जो क्वेश्चन पेपर है वो पुराने साल के या सैम्पल पेपर ऑलरेडी अवेलेबल है और विद आंसर्स अवेलेबल हैं, और इसमें थ्योरी और practical दोनों अच्छे से दे रखा था। तो उन्होंने मुझे वो क्या कहते हैं व्हाट्सअप किया और फिर मैंने उसमें जब देखा, वो मैंने एग्ज़ाम से शायद डेढ़ दो घंटे पहले देखा था और जितने क्वेश्चन मैं कर पाई याद, मैंने याद करे। और ट्रस्ट मी वो पेपर, ये जो पीडीएफ था, ये मुझे बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगा। एंड अगर आप ये पीडीएफ भी आप कर लेते हैं, it is more than sufficient to crack your exam with good marks. तो आइए हम इसमें देख लेते हैं इसमें क्या-क्या है। तो इसमें सबसे पहले देखिए, ये आप ये जो है स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, CCC plus SPIPA का ही है ये। इसमें आपको पूरा डिटेल में सिलेबस दे रखा है, एम एस वर्ड कौन से पेज पर दे रखा है, फोल्डर और गुजराती पैराग्राफ, इंग्लिश पैराग्राफ, ये भी दोनों लैंग्वेज में है, गुजराती में भी है और ये इंग्लिश में भी है। Mail merger, M S Excel, फिर उसमें एम एस एक्सेल में क्या-क्या आपको वर्क है वो Outlook, PowerPoint, M S project, फिर questions for five markers, folders and screen savers, desktop. देखिए फोल्डर्स और स्क्रीन सेवर में जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि ये दो दो मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, लेकिन आपको या शायद पाँच नंबर का क्वेश्चन है, इसमें बहुत ध्यान रखना है कि बैकग्राउंड चेंज करना और स्क्रीन सेवर ये दोनों अलग-अलग चीज़ हैं। और काफ़ी कैंडिडेट वहाँ पर ये गलती कर रहे थे कि बैकग्राउंड चेंज करने को बोला था और उन्होंने स्क्रीन सेवर चेंज कर दिया था, या स्क्रीन सेवर बोला गया था उन्होंने बैकग्राउंड चेंज कर दिया था। तो इस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है। फिर desktop, system date, system date, shortcut, JPG, BMP, फिर कंप्यूटर से रिलेटेड उसका आईपी एड्रेस और कंप्यूटर की कैपेसिटी, फिर paint, TBIL converter, sample papers, sample question, shortcut keys, fundamental theory and internet theory. तो जब हम इसे स्क्रॉल करते हैं तो पहला जो पेज होता है इसका कुछ इस तरह से होता है। इसमें शॉर्टकट कीज़ दे रखी हैं, शायद ये गुजराती में टाइप करने के लिए हैं। और इसमें मैंडेटरी होता है स्पीपा के एग्ज़ाम में कि आपको जो भी क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि आपको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आता है तो उसमें एक स्लाइड आपको गुजराती में बनानी पड़ती है।
या फिर आपका अगर एम एस आउटलुक होता है या आपका मेल होता है, उसमें भी आपको कुछ ना कुछ उसमें ऐसा होता है कि कुछ आपको गुजराती में टाइप करना होता है, तो उसके भी अलग से मार्क्स होते हैं। तो देखिए इसमें सारा डिटेल में बता रखा है कि क्या थ्योरी में पूछा जाएगा और आपको क्या करना है, तो आपको कैसे ओपन करना है। उसके बाद आपको जो उसमें हेडर्स हैं, फुटर्स हैं, आपको कितनी उसमें स्पेसिंग रखनी है वो इसमें डिटेल से बताया है। हेडर्स और फुटर्स कैसे इंसर्ट करते हैं, और ये आता है, आप ये मैंडेटरी है कि ये आएगा ही आएगा कि कैसे हेडर्स और फुटर इंसर्ट करने हैं। उसके बाद पेज का बॉर्डर भी आया था करने को कि आपको स्पेसिफिक कलर बताया जाएगा कि इस कलर का आपको पेज का बॉर्डर करना है। ट्रस्ट में ये बहुत ईजी है, मैंने भी उसी टाइम बैठ के यूट्यूब पे वीडियो सर्च के कैसे उसका बॉर्डर चेंज करना है। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आपने किया है तो फिर ये आपके लिए बहुत मुश्किल काम नहीं है, आप इजीली इसे कर लोगे। तो उसके बाद कैसे सेव करना है, तो सेम इसी पैटर्न में आपको टाइप करने के लिए आएगा। क्वेश्चन में दिया होगा कि इस तरह से आपको दो कॉलम में ही टाइप करना है और उसके कॉलम के बीच में उसका एम एस वर्ड का जो भी आपको टॉपिक दिया होगा जो भी वो आपको लिखना है। और फिर उसमें जब उसके बाद उसमें क्वेश्चंस होंगे जो आपको फॉलो करने होंगे कि जैसे फ़ॉन्ट साइज़ आपको इलेवन रखना है, स्पेसिंग कितनी रखी है, हेडर्स कौन सा डालना है, फुटर कौन से नाम का डालना है। तो इस तरह से उसमें कंप्लीट जो क्वेश्चंस होंगे उसके आगे मार्क्स भी लिखे होंगे, ये दो मार्क्स का है, ये तीन मार्क्स का है। तो वो वो आप at the site of examination भी आप कैलकुलेट कर सकते हो आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, और एग्जामिनर भी आके बाद में ये चेक करते हैं। तो इस तरह से ये फिर कॉलम कैसे इंसर्ट करना, ये उसने जो जो practical में पूछेगा इस पीडीएफ में उसने कंप्लीट उसकी गाइड है कि आपको कैसे कैसे वो फॉलो करना है और कैसे कैसे वो जो भी है हेडर्स है, फुटर्स है, स्पेसिंग है, कॉलम है, रोज़ है, वो कैसे कैसे आप उसमें प्रोसीड करेंगे। तो इस तरह से ये सारा पहले उसने इन्फॉर्मेशन दी है, फिर वो at the end of this chapter फिर वो बताएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन इस उसमें से पूछे जाते हैं। तो इस तरह से जब आप इसे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए बार बार उसमें क्वेश्चन का पैटर्न आ रहा है। Type the paragraph using three columns as shown above, alignment of the paragraph must be justified. और ये आपका गुजराती में भी होगा, इंग्लिश में भी होता है। They will ask you whether you want to opt for the Gujarati और आपको इंग्लिश में अपीयर होना है। तो ये जो गुजराती वाला पेपर होता है वो पूरा गुजराती में लिखा होता है, जो इंग्लिश वाला होता है वो आपको इंग्लिश में लिखना होता है, लेकिन फिर भी गुजराती के कुछ चीज़ें टाइप करना मैंडेटरी होता है। Alignment of paragraph should be justify, line spacing should be at least one point five, page orientation should be portrait. तो ये जो जितने भी पॉइंट्स होते हैं वो आपको करने होते हैं और उसके स्पेसिफिक मार्क्स उसके आगे लगे होते हैं एक एक दो दो नंबर की तरह से।
ऑलमोस्ट ऐसा ही होगा आप, और जो भी, क्योंकि जैसा कि मैंने इसके सैम्पल पेपर में देखा और मेरा जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है कि बिल्कुल डिटो सेम वैसा ही था, कुछ क्वेश्चन इधर उधर ऐसे करके चेंज थे, लेकिन अगर आप ये कर लोगे तो I guess आप बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो जाओगे। आपको कोई और बुक भी खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई और गाइडेंस भी नहीं है। आप हाँ ये यूट्यूब से कुछ वीडियो देख लीजिएगा कि कैसे हेडर्स इंसर्ट करते हैं, कैसे फुटर डालते हैं, तो वो कैसे नाम चेंज करना है, सेव कैसे करना है, ये सब छोटी छोटी बातें जो हमने ऑलरेडी कंप्यूटर में पहले भी करी होती हैं। तो अब जैसे इसमें लिखा है set top and bottom margin at 1.5 inches, तो उसमें मार्जिन हमें सेट करके करनी है अपने उसकी टॉप और बॉटम की 1.5 inches. Display header as a SPIPA, तो हमें हेडर में जाके स्पीपा लिखना है और फुटर में जाके ट्रेनिंग लिखना है। तो इस तरह के जो भी क्वेश्चन होंगे आप ध्यान से देखिएगा और फॉलो कीजिएगा। और इतना मुश्किल नहीं है ये, आपको थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे कंप्यूटर पे, आप बहुत इजीली वो कर पाएंगे। तो इस तरह से आपको कॉलम कैसे बनाना है वो आना चाहिए। तो इसमें आप देखेंगे कि जगह जगह पर इस बीच बीच में क्वेश्चन दे रखे हैं, आप बस इसकी प्रैक्टिस करनी है और कुछ नहीं है, इट्स वेरी ईजी। तो इस तरह से अब ये पहले ये थ्योरी से रिलेटेड है पूरा कि ये ये थ्योरी में आपको आना चाहिए और ये ये क्वेश्चन हम आपसे थ्योरी में पूछेंगे। तो उसके बाद आपको वर्ड आर्ट कैसे वर्ड आर्ट डालनी है, वर्ड आर्ट कैसे इंसर्ट करते हैं और आपको क्या टाइप करना है वर्ड आर्ट में, वो सब आपसे पूछा जा सकता है। तो उसके बाद डू द फॉलोइंग एक्सरसाइज, उसके बाद ये जो एक्सरसाइज है ये बिल्कुल सेम वही एक्सरसाइज है ये जो वहाँ पे आपको कंप्यूटर में करने को आएंगी। तो टाइप द अबव पैराग्राफ होगा, उसमें प्रॉपर फॉर्मेटिंग जो आपको होगी वो आपको, जैसे कि मैंने बार बार बताया, header, footer, paragraph, alignment, spacing, वो सब आपको करनी आनी चाहिए। तो ये सब आपको, उसके बाद टेबल कैसे इंसर्ट करना है ये भी आपको आना चाहिए। वो पहले उसने बताया है कि आप कैसे उसको टेबल को इंसर्ट करेंगे, फिर वो आपकी प्रैक्टिस करवाएगा कि आप ये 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 आप इन इन इनकी टेबल बनाओ और ये ये आप टेबल उसमें इंसर्ट करो। तो इस तरह से प्रैक्टिस के बाद वो उसमें डेट कैसे डालनी है, टाइम कैसे, तो वो सब बताने के बाद उसके फिर बॉन्ड उसकी बॉर्डर कैसे बनाना है, तो वो सब उसने एक्सप्लेन किया है। आप इसके क्वेश्चन पेपर देखेंगे, वो भी मैं आपकी वीडियो में डाल दूंगी। सारे जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं मैं उसका एक वीडियो बना के डाल दूंगी। आप वो सारे क्वेश्चन एक बार रीड करिएगा और उनको अपने कंप्यूटर पे प्रैक्टिस कीजिएगा, यूट्यूब से वीडियो देखिएगा ये कैसे किया जाता है, वो सब बहुत ही ईजी है और आप इजीली उसको एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो भी आपको उसमें आ जाएगा।
फिर दूसरा टॉपिक है मेल मर्जर। ये भी पहले तो जैसे अभी मैंने वर्ड का बताया वो मैंडेटरी है, वो आएगा ही आएगा, दस नंबर का होगा। उसके बाद मेल मर्जर, ये भी दस नंबर का होगा। और इसमें आपको बोला जाएगा कि आपको जो बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स को, कैंडिडेट को मेल लिखनी है और वो एक साथ सबको सेंड करनी है। और ये स्टेप बाय स्टेप गाइड है, ये भी आप इजीली कंप्यूटर से आप जब टाइप करते हैं तभी साथ साथ ये मेल मर्जर होता है। आप साइट पे देखेंगे तो यहीं यहाँ पर ऑप्शन होती है, तो यहाँ से ही आप, इट्स वेरी ईजी, आप स्टेप बाय स्टेप इसे फॉलो कीजिएगा जैसे इस इसमें लिखा है। और उसमें आपको बस कुछ करना भी नहीं, क्लिक क्लिक करते जाना है। वो मेल मर्जर को की ऑप्शन देगा, उसके बाद आपको ऐसा बॉक्स देगा कि किस किस को ये मेल जानी चाहिए। आप इसे कस्टम अलाइन कर सकते हैं, जो इसमें जो जो डेटा है अपने हिसाब से कस्टम कर सकते हैं कि अगर आपको ये सिटी कट करनी है, पिन कोड कट करना है, एड्रेस, कंपनी, ये सब आप अपने हिसाब से जो आपको नहीं चाहिए उसको आप क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं। तो जितना आप रखोगे उतना ही वो टाइटल, जैसे कि अगर आपको किसी पेरेंट के घर रिपोर्ट कार्ड भेजनी है तो फिर बच्चे का नाम, उसका एड्रेस, तो फ़ोन नंबर, अब इतनी बहुत लिमिटेड चीज़ें रख के आप उसको, जैसे डिलीट की एंट्री है, जो जो नहीं चाहिए वो डिलीट कर दो, जो जो रखना है आप उसे रख सकते हैं। उसके बाद उसे सेव कर देंगे और उसके बाद वो आपसे पूछेगा कि सेव करने के बाद कितने नंबर्स कितना है, उसके बाद आपका जो भी डेटा है उसमें वो फिल करने को बोलेगा। आप जो वो डेटा फिल कर देंगे, ओके कर देंगे और मेल मर्जर को जो भी आपने मेल लिखी है फिर वो उन सब स्टूडेंट को या जो भी है वो हो जाएगी, सेंड हो जाएगी। तो इस तरह से वो हर एक का, ये भी आप प्रैक्टिस करेंगे, बहुत इजी है ये, बहुत बहुत ही आसानी से आप एक बार देखेंगे कोई मुश्किल नहीं है, फटाफट से आप कंप्लीट कर देंगे ये। तो ये मेल मर्जर है। तो इस तरह से ये जो भी है, इसने एक कंप्लेन, ये कंप्लेन बोल रही हूँ सॉरी, इसने एक एप्लीकेशन लिखी है। तो उसके बाद मेल मर्जर में जाके उसको ओके किया है। ओके करने के बाद जैसे कि मैंने बताया था, फिर मल्टीपल ऑप्शन आएंगी जो जिसको हम मैसेज जिस जिसको बहुत सारे लोगों को एक साथ हम मैसेज भेज सके, जिससे कि तो आप ये देख लीजिएगा कैसे नाम की एंट्री करनी है, कैसे क्लिक ओके करना है, फिर आपको वो अपने उसमें ये कंप्लीट कर देना है। तो इस इस तरह से उसके बहुत सारे वो ऑप्शंस हैं कि prepare a M S Word document using mail merger to send the following letter to two candidates. तो जैसा उसने आपको जो वो टास्क असाइन किया जाएगा वही टास्क आपको पूरा करना है। Informing them about the cancellation of interview, save the merge file in your folder on the desktop by the name interview. तो जैसा आपको जैसा आपको टास्क दिया गया है उसी तरह से आपको ये टास्क पूरा करना है और अपने फोल्डर आपका जो बनाया होगा उसके भी दो नंबर होंगे, उसमें आपको जाके सेव कर देना है।
तो इस तरह से उसने देखी तीन उसने एक्सरसाइज करवाई हैं कि आप इस तरह से prepare M S Word document to send the following letter to three participant informing them about their selection in your company. Save the file, save the file, merge file by the name of selection dot D O C in your folder located on the desktop of the computer. तो इस तरह से आप जाके जैसे जैसा उसने बोला है वैसा वैसा आपको करना है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है एक्सेल का। तो एक्सेल में आपको पहले वो बताता है कि एक्सेल में how to make the जो भी पे रोल है, ये जो क्लरिकल जो होते हैं उनके लिए जाना बहुत ज़रूरी होता है कि जो भी स्टाफ है उनका पे रोल कैसे बनेगा, कितना सैलरी है, डीए कितना है, तो एचआरए कितना होगा, इस सब का एक फार्मूला होता है। मुझे इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता है कि कैसे डीए, एचआरए, बेसिक पे, इन सब का कैसे कैलकुलेशन होता है। तो ये इसमें आपको करना क्या है कि जो भी आपको ये जो है एंट्री करनी है और सैलरी, डीए, एचआरए, इसका आपको प्रॉपर फॉर्मूले के थ्रू करना है। तो you should know how to put the formula. Formula आपको यहाँ ये जो कॉलम ये जो देख रहे हैं, ये वाला एफ एक्स जहाँ लिखा है, यहाँ पे आपको फार्मूला लिखना होता है। और फार्मूला लिखने के बाद वो सब जो आपने सिलेक्ट करे होते हैं सबका जो सम निकालना है, परसेंटेज निकालना है, कौन पास है कौन फेल है, सबका जो जो भी होता है टास्क असाइन किया होता है वो आपको पूरा करना होता है। तो जैसे देखिए इसमें ये फार्मूला है, ये फार्मूला है, ये फार्मूला लगा के इन्होंने कैलकुलेशन करी है, तो ये फार्मूला लगाया है। तो इस तरह से आपको प्रॉपर फार्मूला लगा के ही करना होता है, क्योंकि वैसे चीज़ें बहुत सिंपल भी होती हैं, जैसे कि ये ये स्टूडेंट है, इसको हिंदी में इतने मार्क्स मिले, इंग्लिश में इतने मार्क्स मिले और सोशल स्टडीज़ में इतने मार्क्स मिले, तो वो पूछेगा कि टोटल कितने हुए। आप वैसे तो वैसे भी कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन वो चेक करते हैं कि आपने फार्मूला लगाया है या नहीं लगाया है। तो इस तरह से आपको ये एम एस एक्सेल आना चाहिए। तो ये भी आप कंप्यूटर पे बैठ के थोड़ी देर प्रैक्टिस करेंगे, तो किसी की हेल्प ले लीजिए जिसको बहुत अच्छे से आता है। तो I hope आप इजीली, इसके भी टेन मार्क्स होते हैं, तो आप इसको इजीली आप इसमें सीख जाओगे, इसमें जो जो करना है जैसे जैसे एंट्री होगी। तो इस तरह से आप ये देख लीजिएगा। मैं आप इसको इसके क्वेश्चन दिखा देती हूँ। Make the following using the M S Excel as per below mention note and save the file by the name payroll five in your folder created on the desktop of your computer. तो वो ऐसा पेपर में ऐसा लिखा होगा कि नाम लिखना है, तो वहाँ नाम की लिस्ट होगी, बेसिक सैलरी की लिस्ट होगी, फिर आपको डीए जो है, H R A, C L A, gross pay कितनी है, वो सब का आपको बनाना होगा और उसके लिए प्रॉपर फार्मूला आपको लगा के ये सब करने पड़ेंगे। तो ये Note C L F employee would be rupees one twenty. तो ये जो जो आपको टर्म्स एंड कंडीशन दी होंगी वो आपको उस हिसाब से करना होगा। उसमें क्या बोला है, कैलकुलेट पी एफ। तो इसमें बोला है कि कैलकुलेट करना है P F which is equal to ten percent of the gross. तो ये ten percent of the gross आपको निकालना होगा। पहले आप ग्रॉस लिखेंगे, उसका टेन परसेंट निकालेंगे फॉर्मूला डाल के, फिर आपको ये करना होगा। तो उसमें क्या बोलता है, कैलकुलेट करना है आपको पी एफ, कैलकुलेट करना है आपको पी टी। तो ये आपको करना होगा जैसे जैसे वो बताता है। ये भी इट इज़ वेरी ईजी, आप किसी की हेल्प ले लीजिए। और ये यूट्यूब पे भी इजीली अवेलेबल है। जैसे कि ये वाला मुझे एग्ज़ाम में पर्सनली ये वाला आया था कि आपको स्टूडेंट के नाम लिखने हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, टोटल कितना बन रहा है, उनका एवरेज कितना बन रहा है और स्टेटस क्या है, कौन पास है कौन फेल है। इसका बहुत अच्छा वीडियो है यूट्यूब पे। और उसमें क्या होता है कि उसमें ये, ये लिखना होता है कि ये हम पास कंसिडर कर रहे हैं और इतने से इतने वाला फेल है। तो जब आप वो उसमें फॉर्मूले में डालते हो तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि जितने भी बच्चे आपने सिलेक्ट किए हैं, जो भी परसेंटेज, उससे अबव वाले पास दिखाता है, उससे बिलो वाले वो फेल दिखाता है। उसका कलर भी आप अपने हिसाब से कस्टम कर सकते हैं। तो ये भी आप देख लीजिएगा। उसके बाद फिर वो उसके प्रैक्टिस के और जो है क्वेश्चन वो बताता है कि आपको ये, ये, ये आपको प्रैक्टिस करना है इसमें। उसका आपको बॉर्डर भी बना, मुझे तो बॉर्डर भी बनाने को आया था कि वो बनाने के बाद उसकी बॉर्डर बनाओ, उसका क्या कहते हैं, उसका हेडर डालो, उसका फुटर डालो, फुटर में ये लिखो, वो सब भी उसमें लिखा था कि वो भी आपको करना है। देखते हैं उसमें कहाँ है इस तरह का क्वेश्चन हेडर्स और फुटर्स वाला। ये देखिए इसमें लिखा है कि calculate state status using condition और lookup as per the following slabs. Status is equal to pass if the student has scored more than thirty five marks in all three subjects, otherwise status is equal to fail. तो इस तरह से आपको कॉलम चार्ट्स, उसके अंदर आपको थ्री डी इफेक्ट्स भी डालने को बोले जा सकते हैं, आपको बार ग्राफ भी बोले कि पाई चार्ट कुछ भी आपको बोला जा सकता है कि ये आपको बनाना है स्टूडेंट्स के लिए। और जिस तरह की इसमें दिखाया है कि चार्ट्स कैसे इंसर्ट करने हैं, तो इस तरह से आपको चार्ट भी इंसर्ट करने, कॉलम्स एंड चार्ट्स इंसर्ट करने, पाई और डोनट चार्ट, कोई भी चार्ट जो बोला जाएगा वो आपको इंसर्ट करना आना चाहिए। तो इस तरह से ये पाई चार्ट का बताया है। उसके बाद following table using M S Excel, create data use M S Excel, ये भी आपको बहुत सारे उसके एग्जाम्पल हैं। ये उसके जो सैम्पल पेपर है मैं वो भी अपलोड करने वाली हूँ। अगर आप ये नहीं भी देख पाए हैं, क्योंकि मैं बहुत जल्दी जल्दी स्क्रॉल कर रही हूँ, बहुत बड़ा है ये, 273 पेजेस का है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अभी 37 पेज पे हम पहुँचे हैं। तो इससे आप हेल्प ले सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है। हम्म, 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 हम्म। अब है आउटलुक, उसके बाद आ जाता है आउटलुक। इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको मेल करना है। तो मेल ऑफिस आउटलुक, ये भी आप प्रैक्टिस कीजिएगा थोड़ा, बहुत ही इजी है। आउटलुक जैसे ही आप ओपन करेंगे, इसमें यहाँ पे न्यू का ऑप्शन आएगा। आप न्यू के ऑप्शन आने के बाद आपको मेल करना है, ड्राफ्ट पे जाना है। आप जिस पे मेल पे कर देंगे तो मेल पे आ जाएगा। तो फिर आप मेल, उस पर ऑप्शन पूछेगा आपको कि कौन सा आपको वो डालना है। तो एग्जामिनेशन में उन्होंने बोला था कि ये आप पहले जो जो करेगा उनको, उनको जो एग्जामिनर है उनको बताते रहना, दे will check, क्योंकि इसको हम सेव नहीं कर सकते हैं। तो उन्होंने बोला था कि आप जैसे ही इसमें ये मेल का आप पूरा फिलअप कर दो, जो जो आपको आ, आ, काम असाइन किया है, फिर वो आके वो बीच में देख लेंगे और उसके मार्क्स वो अपने पेपर में लगा देंगे। तो इस तरह से आपको इसमें एक सिग्नेचर बनाने होते हैं और वो सिग्नेचर ही आपको यूज़ करने होते हैं। वो भी नेक्स्ट क्वेश्चन में आएगा कि इसमें क्या-क्या है। मैं धीरे स्क्रॉल करती हूँ, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अब मैं क्वेश्चन पढ़ती हूँ। Send an email at least three line. तो इसी तरह से सेम इसी तरह से आएगा कि आपको एक ईमेल बनाना है, तीन लाइनों का बनाना है, about request for loan in Gujarati with one of your file made during the during this exam as attachment to. एक अटैचमेंट भी आपको रखना होगा, वो अटैचमेंट आपको अटैच करना होगा, उसका भी ऑप्शन है, वो आपको वहाँ पे इजीली मिल जाएगा। अटैचमेंट टू बैंक, आपको जो भी दिया होगा वो आपको डालना होगा उसमें। Carbon copy CC to this using M S Outlook two thousand three और Outlook Express, add your signature at the end of the email. जैसे कि मैंने कहा था आपको सिग्नेचर ज़रूर डालने हैं, उसमें कैसे सिग्नेचर बनाने हैं वो आपको आना चाहिए। तो इस तरह से ये, ये भी टेन मार्क्स का क्वेश्चन एक आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है send email at least one line in English oblique Gujarati with one of your file created during this exam as a attachment. तो आपको अटैचमेंट करना और सिग्नेचर, ये दो चीज़ आपके लिए मैंडेटरी है और ये इजीली आपको मिल जाएगा जब आप जैसे ही आप उसे ओपन करेंगे तो अटैचमेंट का पूरा प्रोसीजर उसमें दे रखा है कि उसमें अटैचमेंट का एक ऑप्शन होता है, इसमें नहीं दिख रहा है वो। If you will request, मैं उसका भी इन, इन सब के जो प्रैक्टिस का भी वीडियो है, आई विल मेक that कि आपको कैसे क्या करना है। I will make one video separately.
तो इस तरह से आप इसको ये ये क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, you will you will it will be very easy, it it is not that difficult. अब पावर पॉइंट पावर पॉइंट तो हम अपने लेक्चर्स लेने के लिए वैसे भी बनाते हैं, तो पावर पॉइंट तो ईजीएस्ट थिंग है हम हम लोगों के लिए। तो इसमें क्या करना है, इसमें आपको गिव स्लाइड डिज़ाइन इफेक्ट, तो जो भी स्लाइड आपको बनानी होगी उसका स्लाइड का डिज़ाइन आपको चूज़ करना पड़ेगा, जो जैसे कि मैंने बताया वो कोई मुश्किल काम नहीं है। स्लाइड के नंबर आपको डालने पड़ेंगे और उसमें फुटर्स इंसर्ट करने पड़ेंगे, जो भी आपको बोला जाएगा कि फुटर और हेडर्स और फुटर्स में क्या क्या लिखना है। और आपको एक पिक्चर उसमें इंसर्ट करके दिखानी होगी और आपको उसमें स्लाइड का ट्रांजिशन इफ़ेक्ट उसमें डालना पड़ेगा। ये क्या कहते हैं, ये ये सब बहुत ईजी चीज़ है, आप बहुत जल्दी आप ये सब अगर आप करते हैं तो आपको पता ही होगा, it's not that very difficult. उसके बाद आपको कस्टम एनिमेशंस आने चाहिए। अगर हम वैसे भी पीपीटी बनाते हैं तो ये सब बेसिक चीज़ें हैं कि कस्टम एनिमेशन बनाते हैं हम उसमें। Set up the show such that it run continuously till the escape key is pressed. तो इस तरह से आपको जो जो वर्क असाइन होगा वो वो आपको करना है। तो इसमें फिर थ्योरी बस बताया है कि आपको कैसे प्रैक्टिकली जाके न्यू स्लाइड इंसर्ट करनी है, तीन स्लाइड डालनी है, कैसे टाइप करना है, ट्रांजिशन इफेक्ट कैसे आएगा, कस्टम एनिमेशन कैसे आएगा, तो ये सब इसमें बता रखा है। और कस्टम में भी फ्लाई इन होगा, चेकर बोर्ड होगा, वो आप अपने हिसाब से जो भी कस्टम आपको डालना है वो आप इसमें डाल सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि ये जो विंडो है ये बहुत पुरानी, 2003 पता नहीं उससे भी पुरानी कोई विंडो है, कि इसमें बहुत जल्दी से ऑप्शन जो है, अब आज आजकल की जो विंडो है उसमें तो बहुत इजीली हम वर्क कर पाते हैं, ये वाली विंडो में थोड़ा सा सब प्रॉब्लम तो थी ही। तो इस तरह से स्लाइड आपको बता रखी है कि ये ये इस तरह से स्लाइड में लिखना है, कैसे ट्रांजिशन आएगा, ये सब आप प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। क्वेश्चन आपको एक बार क्वेश्चन पता होना चाहिए, रास्ते तो हम अपने आप ढूंढ ही लेते हैं कि आगे करना क्या है। तो बेस्ट जो मुझे ऐसा लगता है कि वी शुड नो क्वेश्चन क्या है। तो make three slide of different design from above topic. तो कोई भी टॉपिक होगा उसकी तीन स्लाइड बनानी होती है, तीन या चार। One slide should be in Gujarati, same मुझे भी ऐसा आया था। One slide should have a picture, give custom animation effect of the two slides, give transition effect with auto timing of five second to each slide, save the file by the name. आपको वो नेम दिया होगा, गांधीनगर, सुनामी, कुछ ना कुछ ऐसा नाम दिया होगा जिस नाम से आपको सेव करना होगा। तो इस तरह से ये पावर पॉइंट, ये भी टेन मार्क्स का होता है, और लेकिन इसमें ऑप्शन होती है। तो ये पावर पॉइंट है।
इसमें आपको चार्ट्स, ऑर्गेनाइजेशन, कॉलम्स ये सब भी आना चाहिए। टेबल कैसे ड्रॉ करने हैं, प्रोजेक्ट। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है प्रोजेक्ट, ये मैं अगली स्लाइड में लूँगी। Okay, thank you.